नमस्कार साथियों आज सत्तर हजार से जादा युवाओं को भारत सरकार के विभिन विभागों में सरकारी नोकरी का नियुक्ति पत्र मिल रहा है आप सभी ने कड़ी मेहनत से ये सपलता हासिल की है मैं आपको और आपके परिवार को बहुत बहुत बधाई और सुबकामनाई देता हूँ कुछी दिन पहले गुजरात में भी ऐसा ही हजारों लोगों को रोजगार देने वाला रोजगार मेले का आयोजन होगा था इसी महिने असम में भी एक बड़े रोजगार मेले का आयोजन किया जा रहा है भारत सरकार और के रोजगार मेले युवाओं के प्रती हमारे कमिट्मेंट को दर्साते हैं साथियों बीते नव वर्सों में भारत सरकार ने सरकारी भरती प्रक्रिया को ज्यादा तेज करने ज्यादा पारवर्सी और निस्पक्ष बनाने को भी प्रात्विक्ता दी हैं पहले स्टाफ सिलेक्शन बौर्ड आवेदन करना ही बहुत मुश्किल होता था एक एप्लिकेशन फॉर्म लेने के लिए गंटो लाई में लगो रहो डोक्युमेंट्स को एटेस करवाने के लिए गैजेटेड ऑफिसर्स को खोजो फिर एप्लिकेशन को डाग द्वारा भीजा जाता था और इसमें ये भी पता नहीं चलता था कि वो एप्लिकेशन समय पर पहुँची या नहीं पहुँची जहां पहुँचना था वहां पर नतीजे आने तक की पूरी प्रक्रिया ओनलाइन हो गई है आज डोक्युमेंट को सिल्फ एटेस करना भी परियाप्त होता है गुरुप सी और गुरुप डी के पदों पर भरती के लिए इंटर्यू भी खतम हो गए है इन सारे प्रयासों का सबसे बड़ा फायदा ये हुआ है कि ब्रश्टाचार या भाई भतिजावाद की संभावनाएं खत्म हो गई हैं कि साथियों कि आज का दिन एक और वज़र से बहुत विशेश हैं कि नव साल पहले कि आज के ही दिन सोला मै को लोग सभा के चुनाव के नतीजे आये थे तब पूरा देश उत्सा उमंग और विश्वास से जुम उठा था सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ कदम बढ़ाने वाला भारत आज विक्सित भारत बनने के लिए प्रयास कर रहा है जैसे नव साल पहले सोला मै को लोग सभा के चुनाव के नतीजे आये थे वैसे ही आज एक और भी महत्वपुन दिन है आज हमारे एक महत्वपुन प्रांत हिमाले की गोद में बसा हुआ सिक्किम प्रांत का भी स्थापना दिवस है साथ्यों इन नव वर्षों के दवरान रोजगार की नई संभावनाओं को केंद्र में रक करके सरकार की नितियां तयार की गई आदूनीक इंफ्रास्टरक्चर का निर्माण हो ग्रामे छेत्रों का विकास हो या फिर जीवन से जुड़ी सुवीधाओं का विस्तार हो भारत सरकार की हर योजना हर नीति युवाओं के लिए रोजगार के नए अवसर बना रही है साथियों बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने केपिटल एक्सपेंडिचर पर करीब करीब 34 लाख करोड रुपिये खर्च किये हैं मुलवुत सुवीधाओं के लिए इस साल के बजेट में भी केपिटल एक्सपेंडिचर के लिए दस लाख करोड रुपिये किये गए हैं इस राची से देश में नए हाइवे बने हैं नए एरपोर्ट नए रेलरूट नए पूल अंगिनित ऐसे आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर के निर्मार से भी देश में लाखों नए रोजगार बने हैं जिस स्पीड और स्केल पर आज भारत काम कर रहा है यह भी आजादी के 35 साल के इतिहास में अभूत्पुर्व है रेल लाइन का इलेक्टिफिकेशन हुआ है याने डबल 2014 से पहले हमारे देश में हर महीने सिर्फ 600 मिटर 600 मिटर नई मेट्रो लाइन बिछाई जा रही थी आज भारत में हर महीने 6 किलो मिटर उस समय हिसाब मिटर का था आज हिसाब किलो मिटर का है 6 किलो मिटर नई मेट्रो लाइन का काम पूरा हो रहा है 2014 से पहले देश में 4 लाइक किलो मिटर से भी कम ग्रामीड सड़के थी आज देश में 7 7 लाइक किलो मिटर से भी जादा ग्रामीड सड़के हैं ये भी करिब करिब डेवल 2014 से पहले देश में सिरफ 74 एरपोर्ट थे आज देश में एरपोर्ट की संख्या भी बढ़कर 150 के आसपाथ पहुँच रही है ये भी डबल बीते नव वर्षों में देश में गरीबों के लिए जो 4 करोड पके घर बनाए गए हैं उन्होंने भी रोजगार के अनेक नए अवसर बनाए हैं गाओं गाओं में खुले पांथ लाग कॉमन सर्विस सेंटर आज रोजगार का बड़ा माद्यम बने हैं युवाओं को विलेज लेवल एंट्रिप्रणर्स बना रहे हैं गाओं में तीस हजार से जादा पंचाए धवन बने हैं या फिर नव करोड घरों को पानी के कनेक्शन से जोड़ना इस सभी अभ्यान बड़े पैमाने पर रोजगार पैदा कर रहे हैं देश में आ रहा विदेशी निवेश हो या फिर भारत से रिकॉर्ड एक्सपोर्ट ये देश के कोने कोने में रोजगार साथियों बीते नव वर्षों में नेचर अब जॉब नेचर अब जॉब में भी बहुत तेजी से बड़लावाया है बदलती हुई इन परिश्चितियों में युवांगों के लिए नए सेक्टर्स उभर कर आए हैं केंद्र सरकार इन नए सेक्टर्स को भी कि निरंतर सपोर्ट कर रही है इन नव वर्षों में देश्च ने स्टार्ट अप कल्चर की नई क्रांती देखी है कि 2014 में देश्च में जहां कुछ सो स्टार्ट अप से वहीं इनकी संक्या आज एक लाख स्टार्ट अप तक पहुँच रही है और अनुमान यह है कि इन स्टार्ट अप में कम से कम दस लाख युवाओं को रोजगार दिया है साथियों इन नव वर्षों में देश्च ने कैप एग्रिगेटर्स यानि एप के जरिये टैक्सी को भारतिये शहरों की नई लाइप लाइन बनते जिखा है इन नव वर्षों में ओनलाइन डिलिवरी का एक ऐसा नया सिस्टिम तयार हुआ है जिसने लाखों युवाओं को रुजगार दिये है इन नव वर्षों में ड्रोन सेक्टर में नया उच्छाल आया है फर्ट्रिलाइजर के छिड़काओं से लेकर दवाईयों की सप्लाई तक में ड्रोन का इस्तेमाल बढ़ रहा है इन नव वर्षों में सीटी गैस डिस्टिबिशन सिस्टिम साट सहरों से आगे बढ़ कर छैसों से भी जादा सहरों में पहुंच गया है साथियों बीते नव वर्षों में भारत सरकार ने मुद्रा योजना के तहत 23 लाग करोड रुपिये देश के युवाओं को दिये है इस राची से किसी ने अपना नया व्यापार कारोबार शुरू किया है किसी ने टेक्सी खरीदी है किसी ने अपनी दुकान का विस्तार किया है और इनकी संख्या लाखों में नहीं मैं गर्व से कहता हूँ ये संख्या आज करोडों में है करीब करीब आट से नव करोड लोग ऐसे हैं जिनोंने मुद्रा योजना की मदद से पहली बार अपना स्वतंत्र काम शुरू किया है आज जो आत्मन निर्भर्द भारत अभ्यान चल रहा है उसका भी आधार देश में मैनिफेक्ट्रिंग के माध्यम से रोजगार काम निर्मान करना है पियलाई स्किम के तहट केंद्र सरकार मैनिफेक्ट्रिंग के लिए करीब दो लाग करोड रुपे की मदद दे रही है ये राशी भारत को दुनिया का मैनिफेक्ट्रिंग हब बढ़ाने के साथ ही लाखो युवाओं को रोजगार में भी सहायता करेगी साथियों भारत के युवाओं के पास अलग-अलग सेक्टर्स में काम करने की स्कील रहनी बहुत जरूरी है इसके लिए देश में उच्च सिक्षा संसानों कौशल विकास संसाना का भी युद्चस्तर पर निर्मान हो रहा है साल 2014 से 2022 के बीच हर साल एक नया IIT और एक नया IIM तयार हुआ है पिछले नव वर्सों में आउसतन हर हपते एक युनिवर्सिटी और हर दिन एब्री डे दो कॉलेज खोले गए हैं हमारी सरकार आने से पहले देश में 720 के आसपास उनिवर्सिटी थी अब इनकी संख्या बढ़कर ग्यारा सो से जादा हो गई है साथ दसकों में देश में सिरफ साथ एम्स तयार किये गए थे पिछले नव वर्षों में हम 15 नए एम्स बनाने की तरफ बड़े हैं इन में से कई अस्पतालों ने अपनी सेवाए देनी भी शुरू कर दी है 2014 तक पूरे देश में 400 से भी कम मेडिकल कॉले थे आज इनकी संख्या लगबग 700 हो चुकी है कॉलेज बड़े तो स्वाभाईक तोर पर सीटों की संख्या भी बड़ी है युवाओं के लिए उच्च सिख्षा की पढ़ाई के अवसर बड़े है साल 2014 से पहले हमारे देश में MBBS और MD की सीटे सिर्फ 80 हजार के आसपाद ही होती थी अब देश में MBBS और MD की सीटे बढ़कर साथियों किसी काम के लिए कौशल का विकास करने में हमारी आइटी आइज ये भी महत्वपुण भूमी का निभा रही हैं कि बीते नव वर्षों में देश में लगवग हर रोज एवरी डे एक नई आइटी आइज का निर्माण किया गया है आज देश की करीब 15,000 आइटी आइज में देश की नई जरुरतों के मुताबिक नए कोर्से शुरू किये जा रहे हैं PM कौशल विकास योजना के तहट अब तक सवा करोड से जादा युवाओं को स्क्रेल ट्रेनिंग भी दी गई हैं साथियों सरकार के इन प्रयासों से कितने ही नए सेक्टर में रोजगार के नए आउसर बन रहे हैं मैं आपको सिर्फ एक उधारन देना चाहता हूं EPFO का अगर हम वर्थ 2018-2019 के बाद के EPFO के नेट पेरोल के आंकडों को ही देखें तो साड़े चार करोड से जादा लोगों को फॉर्मल जॉब्स मिली हैं Employee Providence Fund Organization का जो पेरोल डेटा है उससे साथ पता चलता है कि भारत में फॉर्मल जॉब्स में निरंतर वृद्धी हो रही हैं फॉर्मल जॉब्स में इस वृद्धी के साथ ही देश में स्वरोजगार के मोके भी लगातार बढ़ रहे हैं साथियों बीते कुछ सब्ता में जिस तरह की खबरे आई हैं वो भारत में इंडस्ट्री और इंवेस्टमेंट को लेकर अबुत्पुर्व पॉजिटिविटी को दिखाती हैं कुछ दिन पहले ही मेरी मुलाकात बॉलमार्ट के सीयो से हुई उन्होंने विश्वाज जताया कि उनकी कंपनी अगले तिन चार वर्षों में ही भारत में असी हजार करोड रुपी के सामान का एक्सपोर्ट करने लगेगी हमारे जो युवा लॉजिस्टिक्स और सप्लाइचेंज सेक्टर में काम करना चाहते हैं ये इनके लिए बहुत बड़ी ख़बर हैं सिस्कों के सीओ में ने भी अपनी भारत यात्रा के जहरान मुझे बताया कि वह भारत में बने आठ हजार करोड रुपीय के प्रोड़क्स के एक्सपोर्ट का लक्ष लेकर चल रहे हैं कुछ दिन पहले ही एपल के सीओ भी भारत आये थे भारत के उजवल भविश्य और खासकर मोबाइल मैनिफेक्टरिंग को लेकर वो भी बहुत विश्वास से भरे हुए थे दुनिया के मज़ूर सेमिकंड़क्टर कंपनी एन एक्सपी इसके टॉप एक्जिकूटिव भी हाली में मुझसे मिले हैं वो भारत के सेमिकंड़क्टर एको सिस्टिम के निर्मान और उसके सामर्थ को लेकर बहुत पॉजिटिव है फोस्कॉन ने भी भारत में अनेक प्र दिया है अगले एक सब्ता में दुनिया की बड़ी कंप्वियों के बहुत सारे सीयों से फिर से एक बार मेरे मिलना होने वाला है वे सभी भारत में निवेश के लिए जोश से भरे हुए हैं ये सारी बाते ये सारे प्रयाद दरसाते हैं कि भारत में अलग-अलग सेक्टर्स में कितनी तेजी से रोजगार के नए अउसर बन रहे हैं साथ क्यों देश में चल रहे विकास के इस महायग्य में इतने बड़े परिवर्तनों में अब आपकी सीधी भूमी का होगी अगले पचीस वर्षों में आपको अपने दाइत्वों को पूरा करने के साथ साथ विक्षिद भारत के संकल्पों को भी साकार कर रहा है मेरा आप सबसे आग रहे हैं कि इस अउसर का भरपूर उप्योग करें आज से आपके जीवन में सीखने का भी एक नया दौर शुरू हो रहा है सरकार का बहुत जोर अपने कर्मचारियों के नए स्किल्ड डेवलप्मेंट पर भी है इसी को ध्यान में रखते हुए ओनलाइन लर्निंग प्लेटफोर्म आई गोट कर्मयोगी शुरू किया गया है इस प्लेटफोर्म पर कई तरह के कोर्सिस उपलब्द हैं आप उनका पूरा उप्योग करें आपकी क्षमता जीतने भड़ेगी इतना अपने कारिय पर सकारात्पक प्रभाव पड़ेगा और क्षमतावान लोगों के कारण कारिय पर जो सकारात्पक प्रभाव होता है उसका प्रभाव देश की सभी गति विध्यों में सकारात्मक्ता को गति देता है। आज इस महत्वपूर्ण अवसर पर आपके जीवन के बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव पर मैं एक बार फिर आपको तो बसाई देता ही देता हूँ आपकी नई आत्रा के लिए शुबकामनाई देता हूँ साथ साथ आपके परिजनों को भी आपके परिवार जनों को भी क्योंकि उन्होंने भी आपको बड़ी आशा अपेशा और उमंग के साथ जीवन में आगे करने के लिए बहुत कुछ दिया है आज उनको भी मैं अनेक अनेक शुबकाम देर शुबकामनाई देता हूँ आपके उजबल भाविश के लिए प्रार्थाना करते हुए फिर एक बार बहुत-बहुत धन्यवाद